ऐसे तो बहुत सारे हमने प्लांट लगाए हैं अब लगाते ही रहते हैं पॉट खरीद कर कभी सिमेंट पॉट में कभी मिट्टी के पॉट में कभी प्लास्टिक वाले पॉट में तो अक्सर घर से भी कुछ कभाड निकलते रहते हैं जिसका यूज करके आप कभाड में भी अच्छी तरह से प्लांट को लगा सकते हैं और ये प्लांट हिली ग्रो कर सकते हैं बसरते की कुछ साबधानिया जो आपको कवाड में अगर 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 प्लांट लगाते हैं तो कुछ बातों को जानना बहुत ही जरूरी है तो इस विडियो में फ्रेंड्स ऐसे ही देखिए कुछ कवाड के जुगाड में प्लांट लगा रखी हूं और सभी प्लांट हिल्दी ग्रोथ कर रहे हैं तो कवाड के जुगाड में अगर आप प्लांट लगाते हैं तो कुछ वाते को जानना बहुत ही जरूरी है और कुछ साभधानिया जो आपको वरतनी चाहिए तभी आपके प्लांट कवाड के जुगाड में भी हिल्दी गुरूद करेंगे तो इस विडियो के माध्यम से वही इंपोर्टेंट वाते जो आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है कवाड के जुगाड में प्लांट लगाने के पहले तो चलिए जानते हैं तो सबसे पहले फ्रेंड्स अगर आप बीना ड्रेनेज होल के पॉट में या फिर किसी भी छोटे छोटे पॉट में प्लांट ग्रो करना चाह रहे हैं कप प्लेट हो या कटोरी हो या छोटे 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 गलास हो जो भी छोटे छोटे बरतन हो तो उस पॉट में ग्रो करने के लिए हमेशा आप सैलो रूट वाले प्लांट सिलेक्ट करें यानि कि उसमें रूट कम डिवलप हो आप जैसे की एक्जामपल में आप जीट प्लांट ले सकते हैं इस्नेक प्लांट ले सकते हैं एस्पेरियास फर्न के कुछ प्लांट आप ले सकते हैं जैसे वांडिंग जोई ले सकते हैं मेक्सिकन पिटूनिया ले सकते हैं ऐसे बहुत सारे प्लांट है जिसके रूट बहुत ही कम डेवलप होते हैं अब बोनसाई प्लांट भी ले सकते हैं जो अच्छी तरह से छोटे-छोटे पॉट में भी ग्रो करते हैं अब कुछ annual flowering plant भी ले सकते हैं जैसे दैन्थास हो गजानिया हो पिटूनिया हो जुसके root बिल्कुल कम डेवलप होते हैं वैसे plant का आप सेलेक्शन करें यानि कि इस सबसे बड़ा point है कि बीना drainage hole के pot में जो भी आप plant सेलेक्शन करें बिल्कुल सैलो रूट वाले plant हो और दूसरी जो बाते हैं अगर आप इस तरह के pot बीना drainage hole के pot में प्लान्ट गुरो कर रहे हैं watering का ख्याल रखना यानि कि इसमें ना आपको under watering करनी है ना over watering करनी है by chance by mistake under watering और over watering हो भी जाते हैं तो आपको किस तरह से आपको plant लगानी है वो माइने सबसे ज़्यादा रखती है तो आईए मैं कुछ plant लगा कर भी दिखाती हूँ अगर आप बिना drainage hole के pot में plant लगा रहे हैं तो किस तरह से आप लगा हैं तो यह देखे फ्रेंड्स मैं plant लगाने के लिए यह सीसे वाले यह डबबे ले रखी हूँ यह जैम वाले डबबे हैं जो मेरे पास खाले पड़े हुए थे और यह देखिए soil इसमें एक पार्ट के करीब sand है एक पार्ट के करीब soil और एक पार्ट के करीब यह लकडी के रा और यह देखिए यह छोटे-छोटे कंकड़ पत्थर और यह नारियल के छिलके और यह जले हुए लकडी के टुकरे इस सभी चीजे बहुत ही माइने रखते हैं अगर आप बीना drainage hole के pot में plant लगा रखे हैं तो आए मैं कुछ plant भी कट कर लेती हूं plant लगाने के लिए यह मैं जेट प्लांट ले रही हूं कुछ जेट प्लांट के cutting और कुछ मैं स्नेक प्लांट भी ले रही हूं सबसब पहले आपको करनी क्या है फ्रेंट्स जो भी आप बरतन सिलेक्ट करते हैं उसके आधे भाग में आप कोसिस करें जो भी आप नीचे के portion में छोटे छोटे पत्थर डाले और आधे भाग में आप स्वाइल डाले यह देखिए मैं आधे भाग में कुछ कंकर पत्थर डालूंगी और कुछ लकड़ी के जले हुए टुक्रे और कुछ यह नार्गल के छीनके इसके उपर कुछ लकड़ी के ठुक्रे भी आप रख सकते हैं या फिर उनली आप लकड़ी के ठुक्रे भी यूच कर सकते हैं जले हुए और यह देखिए उसके बाद यह नार्गल के छील के इसे भी आपको इस तरह से इसमें रख देनी है इस तरह से यह दिखिए इस तरह से इसके बाद तिन सर्वी को आप मिक्स कर लें अच्छी तरह से और तोलो डबो में से आप इस तरह से भर दें और रमिक्स किविल में से दील है झाल के पिलाद से तरह से और मैं इस को आपऽी चलिए फ्रेंड्स मैं पानी डाल कर दिखाती हूं यह देखें पानी धेरे धेरे नीचे जा रहा है अपने भी एक्ष्टा पानी है आप देख सकते हैं यह मैं दिखा दूँ यह देखें बिलकुल नीचे के पोर्षन में आ गये हैं यानि कि जब भी आप बिना ट्रेनिज होल के पॉर्ट में प्लांट लगाते हैं तो आपको कोशिस करनी हैं कि आधे भाग में आपको कंकर पत्थर नीचे के पोर्षन में डालनी है और आधे भाग में स्वाइल जैसे कि हमने डाल रखी हैं आप देख सकते हैं नीचे के पोर्षन में सभी पानी नीचे आ सुके हैं देख सकते हैं नीचे यह है है तो चलितमा एक प्लांट भी लगा लेती हुँ है यह देखके कुछ snake प्लांट में ले रखी हैं मूं फैरिगेटर ये दोनों को मैं लगा दे रही हूं और यह भी कटिंग में लगा लेती हूं तो यह देखे फ्रेंड से मेरे प्लांट लग चुके हैं इसी परकार से आप बिना ट्रेनेज होल के पॉट में प्लांट लगाते हैं और कुछ साबधानियों को बरतते हैं प्लांट लगाने वक्त तो कभी भी आपके प्लांट खराब नहीं होंगे और इस तीन चीजों का यूज हमेशा आप करें ए छोटे-छोटे कंकर पत्थर और नारियल के छिलके और लकडी के टुकरे लकडी के टुकरे और नारियल के छिलके पानी को सोखने का काम करेंगे और जो भी एक्ष्ट्रा पानी होंगे तो वो नीचे के पोर्शन में आजाएंगे कंकर पत्थर के नीचे इसी परकार से आप बीना ट्रेनेश होल के पॉट में प्लांट लगा सकते है थैंक यू